हेलो हेलो फ्रेंड, नमस्ते। कैसे हो आप सभी? I hope सभी ठीक होंगे। और ये मेरा अहोई अष्टमी का ब्लॉग है। हैप्पी अहोई अष्टमी सभी को। तो ये कल का है और मैंने वीडियो फास्ट किया है क्योंकि वीडियो हो गया था 26 मिनट का तो इसलिए मैंने वीडियो फास्ट कर दिया है। और जो भी चैनल पर न्यू आते हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना। तो मैं फास्ट था मेरा अहोई अष्टमी का और मैंने सोचा कि आज ये रूम में बेड वगैरह तो साफ़ हो गई, अलमारी और ड्रेसिंग टेबल रह गई है तो इसको साफ़ कर लेती हूँ। तो मैं बस उसी को साफ़ करने लग गई थी और इसमें से सारा कुछ खिला दिया कपड़े वगैरह और इसको आगे को भी खिसका लिया है मैंने तो इसको अच्छे से साफ़ कर रही हूँ मैं। और ये देखिए, ऊपर से साफ़ कर दी है। वीडियो बंद भी करती जा रही थी बीच में से और इसमें ये कपड़ा लगा के और तब नीचे कुछ लगा दूँगी। पहले मैंने साफ़ कर दिया ये अच्छे से, सूखा कपड़ा से, पहले गीले से फिर सूखे से और अच्छे से साफ़ हो गई है। उसके बाद मैं ये देखिए, मैं इसको सेट कर लूँगी। और इसमें जो कपड़े थे मैंने पहले धो के रख दिए थे, जो इसमें नीचे बिछाती हूँ ना अलमारी में, मैंने पेपर नहीं निकाले क्योंकि पेपर नहीं बिछाए, पेपर बार बार ये कपड़े खींचते हैं, फिर अंदर को रखते हैं तो पेपर फाड़ देते हैं जल्दी। तो मैंने इसलिए इसमें ये बेडशीट का कपड़ा और बिछा दिया है। तो ये देखिए कपड़े लगा दूँगी। और फास्ट था, फास्ट के दिन भी साफ़ सफ़ाई करना पड़ा और करना इसलिए पड़ा, मजबूरी है क्योंकि दीपावली है, दीपावली आ गई सिर पर और मेरा मतलब बेड बेड ही साफ़ हुए, कुछ भी साफ़ सफ़ाई नहीं हुई, तो इसलिए साफ़ सफ़ाई करना तो ज़रूरी है। तो बस मैं वही लग गई थी और ये देखिए कपड़े वगैरह सेट कर दिए, उसके बाद में मैं ड्रेसिंग टेबल को साफ़ कर रही हूँ। तो इधर कुछ अंधेरा से आएगा और ड्रेसिंग टेबल पर पीछे पता नहीं बारिश सीलन है ना कुछ भी इस रूम में और फिर भी फफूड़न सी कैसे हो गई है। तो मैं वही लग रही थी और मैंने सोचा था कि जल्दी हो जाएगा, इतना टाइम नहीं लगेगा। मैं इनसे भी बोल रही थी कि ना जल्दी हो जाएगा, इसमें अलमारी और ड्रेसिंग टेबल ही तो साफ़ करनी है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। पर इसमें इतना टाइम लगा, इतना टाइम लगा सच में कि एक एक चीज़ निकालो, उसको साफ़ करो, फिर रखो, जो चीज़ वैसी ख़राब या वैसी है उसको निकाल के फेंको। तो ये देख सकते हो आप ड्रेसिंग टेबल पीछे कैसी हो रही है, तो मैंने इसको भी खिसका दिया है। तो काफ़ी टाइम लगा था और मैं दिखाऊँगी कि कितना टाइम लगा था मुझे। बाकी पर ये शुक्र है कि हाँ हो गई, ये रूम बिल्कुल क्लियर हो गया मेरा, साफ़ हो दोनों रूम तो दोनों ही क्लियर हो गए, वो वाला भी मैंने कर दिया और ये वाला भी हो गया है। तो ये देखिए ड्रेसिंग टेबल में मैं कपड़ा मार रही हूँ सूखा पीछे से और पीछे भी साफ़ कर रही हूँ। तो फैन चला दिया है मैंने और उसके बाद में है, ये रूम में मैंने पूरा क्लियर कर दिया, ये वाला रूम पूरा साफ़ सफ़ाई करके कपड़े वगैरह अच्छे से लगा के पोंछा लगा दिया और गेट लगा दिया, फ़ैन चल रहा है और इधर मैं झाड़ू लगा रही। तो झाड़ू लगाने के बाद ये देखिए मैं मतलब ये वाला बॉक्स रखे हैं यहाँ, ये भी हटाए थे और वैसे तो हफ़्ते में पंद्रह दिन में ये हटा के पोंछा लगाती रहती हूँ, पर मैं सोचा चलिए आज जब हॉल वगैरह भी साफ़ किया है तो इसको भी कर देती हूँ। तो मैं इधर लगा रही पोंछा और अभी सच में थक भी गई थी, मुझे लग रहा था कि ना व्रत है तो कुछ काम ख़त्म कर लूँ, इतना आज ऐसा काम है नहीं कुछ भी, क्योंकि मंडे था तो इनका भी व्रत था, मंडे व्रत रखते हैं और मेरा भी व्रत था। तो बेटे को स्कूल के लिए सुबह नाश्ता बना दिया था, फिर कुछ काम नहीं था तो मैंने सोचा ये काम कर लेती हूँ, पर मुझे पता नहीं था इतना टाइम लगेगा और मैं इतनी थक जाऊँगी का बहुत बुरा हाल हो जाएगा। और काम करने के बाद जैसे मैं लेटी थी ना, मेरी बिल्कुल भी कमर सीधी नहीं हो रही थी, बिल्कुल भी। सच में दीपावली पे की साफ़ सफाई तो कमर ही तोड़ कर रख देती है, सच में इतनी ज़्यादा हो जाती है। ये लगता है ना, ये रहता है, वैसे हम डेली साफ़ सफाई करते हैं, इतना मेरा गंदा नहीं रहता, फिर भी ये लगता है दीपावली है, फिर से अच्छे से छोटी छोटी चीज़ें उनको भी अच्छे से कर करा के साफ़ कर दो। तो ये देखिए बॉक्स मैंने हटा के पोंछा लगा दिया और लगा दिए इधर, और ये वाला मतलब इधर से पोंछा लगाती आ रही हूँ। सोफ़ा के नीचे मैंने सुबह ही हटा के लगा दिया था इधर से, इसका जो जंगला वगैरह टीवी वगैरह वो सॉरी घड़ी वगैरह टंग रही है वो साफ़ किया था। और ये बैग रखा है इधर, मैंने कुछ पुराने कपड़े वगैरह रख दिए हैं इसमें, जाएंगे ये तो लेके जाएंगे। और तो मैं पोंछा लगा लेती हूँ पहले, और पोंछा लगाने के बाद अभी उसके लिए रोटी वगैरह बना के रखूँगी। टाइम दिखाती हूँ कितना हो गया है बेटे के लिए। सब्जी तो पहले ही बना दी थी, बस रोटी बना के रखनी है। तो वैसे खाती पीती नहीं हूँ और नहाने के बाद में थोड़ा सा ये लगता है कुछ खा लो, तो इसलिए मैंने सोचा कि ना व्रत है तो चलिए ऐसा काम कर लेते हुए, ऐसे मंडे वगैरह रहो तो कोई नहीं, हो गया। और यह कि अकेले इंसान को किचन में भी देखना, साफ़ सफाई का भी करना बहुत मुश्किल हो जाता है। ये लगता है ना कि खाना किचन को कोई देखने वाला हो तो हम साफ़ सफाई में लगे रहें। देख सकते हो आप लोग, सवा बज गया है और अभी मैं किचन में लग रही थी, बस मैंने उसको रोटी बनाई, चाय बनाई के पी। और उसके बाद में ये है शाम का, तो मैं इधर बना रही हूँ हलवा। मैंने सोचा थोड़ा सा आप लोगों को शूट कर लेती हूँ। और अब शाम का है, मेरा काम वगैरह सब हो गया था, नहा धो के दो बजे फ्री, ढाई बजे नहा के फ्री हुई थी मैंने, ढाई बजे पूजा की थी दिन की। तो ये देखिए मैंने हलवा बना लिया है। वैसे हलवा बनाऊंगी पनीर की सब्जी, मटर पनीर और गोभी आलू, तो टमाटर और का पेस्ट डाल के और मैंने काजू वगैरह डाली है। सिंपल बना रही हूँ, तो मैंने सोचा थोड़ा सा बना रही हूँ तो दिखा देती हूँ। खीर वगैरह नहीं बनाती हूँ मैं आज के दिन, वही अष्टमी को हलवा ही बनता है हमारे, तो बस वही बनाया।
और सोचा था ये आ जाएँगे तो ये सब्ज़ी वगैरह तो मतलब नहीं बना पाते, बना लेते हैं पर यही है ना कि तो मैंने सब्ज़ी वगैरह बना के रख दूँगी इधर और हलवा बना दिया है, दोनों सब्ज़ी बना के रख दूँगी, आटा वगैरह लगा के रख दूँगी, उसके बाद में मैं रेडी होंगी, पूजा की तैयारी करूँगी क्योंकि तारे का होता है ये तो जल्दी से तारे निकल आते हैं। और ये देखिए मैंने चूड़ी भी डाल ली है और नहा के पंजेब वगैरह, चूड़ी वगैरह डाल ली थी मैंने। तो इधर देखिए वीडियो चलता रहा और मैंने ये मैंने सोचा कि पूरा ही इसका क्रीम पूरी ख़त्म कर देती हूँ, क्योंकि इसमें ख़त्म होने वाली थी, काफ़ी दिन हो गए थे तो मैंने सोचा इसको पूरी ख़त्म कर देती हूँ। मैंने सोचा था कि वीडियो बंद है और वीडियो चलता ही रहा, चलता ही रहा, इतना बड़ा हो गया कि बहुत ज़्यादा। तो ग्रेवी अच्छे से मैंने पका ली है, उसके बाद में ये नमक वगैरह डाल के पनीर वगैरह डाल दूँगी। और तो ये देखिए, ये है शाम का सारा वीडियो फास्ट है आज। और मैं बैठ गई हूँ पूजा करने, ये वाली साड़ी पहनी है मैंने और चौकी वगैरह लगा ली है अपनी। जैसे पूजा होती है हमारे रीति रिवाज वैसे ही पूजा, पर मुझे ससुराल का रीति रिवाज का बिल्कुल भी नहीं पता, क्योंकि मैंने कभी भी अहोई अष्टमी करवा चौथ ससुराल में की नहीं है। ज़्यादा मैं अपनी मम्मी के पास रही, मम्मी के पास करती थी और फिर साथ में रही हूँ तो साथ में इनके करती हूँ। ससुराल में तो मैंने, मुझे नहीं पता कि एक बार भी की है या नहीं की, मुझे नहीं पता है। मुझ, मैंने तो नहीं की अभी तक वही अष्टमी और करवा चौथ करवा चौथ शायद की भी है एक बार या नहीं की है, मुझे पता नहीं है। तो बस इधर मैं पूजा करने बैठ गई थी और हमारे यहाँ मिट्टी की गौर ज़रूरी होती है बनना। तो ये देखिए भोले बाबा और सब कुछ मैंने जैसा रखना था वैसे रख लिया है। फिर मैंने अपनी पूड़ी वगैरह जो पायना होता है निकालना वो भी निकाल लिया। इंतज़ार तो इनका देख रही थी ये आ जाएँगे आ जाएँगे, पर ये नहीं आ पाए, तो मैंने कर लिया है। और इधर मैं तैयार होके बैठ गई थी पूजा करने के लिए। तो मैंने सोचा कि चलिए आज वही अष्टमी का ब्लॉग जा रहा है तो आप लोगों के लिए शेयर कर। और कभी-कभी साड़ी वगैरह पहनते हैं ना, बहुत अच्छी लगती है, बहुत अच्छी। तो मेरी ये वाली साड़ी, मैं साड़ी जैसी ही पहन लूँ अच्छी लगती है। और आप बताना अपने मुंह से अपनी बड़ाई कर रही हूँ कि अच्छी लगती है कि नहीं। तो मैं बस पूजा की तैयारी मैं लग गई थी और तारे तो निकल आए हैं, लेट हो गई थी काफ़ी, तारे वैसे निकल आए हैं। I hope आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आएगा आज का। और थकी तो बहुत ज़्यादा थी, पर जिस दिन पूजा वगैरह करवा चौथ या कोई अष्टमी वगैरह ऐसा कोई त्यौहार या दीपावली होती है ना, कितने भी थक जाओ फिर भी अंदर से रहता है ना कि ये त्यौहार है, ये कर लें वो कर लें। तो थोड़ी देर लेटी थी और उसके बाद में फिर शाम का लग गई थी। ढाई बजे नहा के निकली, उसके बाद में पूजा वगैरह तीन बज गए थे। तीन बजे के बाद थोड़ी देर लेटी थी और उसके बाद चार बजे खाना पीना करने से लग गई थी। तो इधर मैं पूजा कर रही हूँ और बेटा भी बैठा है मेरा, मेरे पास में ही। तो क्योंकि बच्चे के लिए व्रत रखते हैं तो वो बैठा है पास में। तो वो तैयारी मतलब ला ला के दे रहा है, क्या चाहिए, क्या नहीं चाहिए। मैं उसको बोलती जा रही हूँ तो उसको इतना मतलब पता नहीं रहता, कभी कुछ लाता है, कभी कुछ तो वैसे ला के दे रहा है। तो ये देखिए, वो बैठा है पास में, उसके मैं धागा बाँध रही हूँ और जैसे मतलब अलग अलग सभी के यहाँ अलग अलग तरह से होती है पूजा, ऐसे होती है। तो मुझे जैसे पता है अपना, ज़्यादा से ज़्यादा ही कोशिश करती हूँ कि कोई कमी ना रहे, अच्छे से अच्छी पूजा करूँ। मतलब ये नहीं है कि सिंपल भी कर दो तो भी वो होता है और वैसे करो तो भी होता है। पर मैं कोशिश अपनी तरफ़ से ही करती हूँ, कोई भूल चूक ना हो और भूल चूक हो जाए तो माफ़ करना। तो ये देखिए, मेरी पूजा हो रही है और बस तारे वगैरह को रख देना है तो इधर ही वीडियो का एंड कर दूँगी। नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, बहुत ज़्यादा। तो पूजा लगभग हो ही चुकी है मेरी। तो बस पूजा हो चुकी है और कहानी वगैरह भी मैंने सुन ली है। बाय, कल मिलते हैं आप लोगों से एक न्यू वीडियो के साथ।